नमस्कार मैं डाक्टर राम सुधार सिंग बाबा साहब डाक्टर भीम राव अम्बेड करके 132 में जैनती वर्ष के आउसर पर बारांडशी दूरदर्शन के इस इस्टूडियों में बाबा साहब के व्यक्तित और कितित पर बात करने के लिए हम यहाव पस्तित हैं और उन पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं हमारी बिलकुल बाएं तरफ प्रफिसर महेश पसाद अहिरवार जी जो प्राचीन भारती इतिहास संस्कृति वंग पुरातत्त विभाग कासी हिंदू विश्व विद्याले भारांडशी में प्रोफिसर हैं आप पूर्व विजि सुदियों में और उनके बगल में बैठे हुए हैं हमारी बीच में स्री आरके प्रसाद जी जो पुर्व वरिष्ट मंडल प्रबंधक निव इंडिया एंसुरेंस रहे हैं हम सभी जानते हैं कि बावा साथ डाक्टर भीम राव अंबेड कर बीश्मी सताबदी के एक महान सम सामना करते हुए बाबा शाहब अमेरिका जाकरके एकोनोमिक्स में पिएजडी की डिग्री प्राप्त करते हैं और फिर भारत आकरके अपने जीवन का उद्देश्य बनाते हैं दलित मुक्ति चेतना को विकास करने के लिए एक ऐसा वाताब्रण बनाना चाहते हैं एक ऐसे समाज के भीतर वो सक्ति देना चाहते हैं जिससे की भारती समाज को समानता के अस्तर पर लाया जा सके उनका मानना था कि भारत की जो वर्ण व्यवस्ता है उसमें तमाम तरह की बुराईयां हो गई है और उसमें सबसे बड़ी बुराई है अईस प्रिश्यता की उसको लेकर के लोगों को संगठित किया उन्होंने और क्यों इतना ही नहीं बाबा शाहब ने किसानों के लिए मजदूरों के लिए लड़ाईयां लड़ी उनको ताकत दिया उनको सक्ति प्रदान किया और सबसे बड़ी बात है कि संभिधान निर्माता के रूप में एक आजादी के बाद जो भारत का संभिधान बना जिस संभिधान के तहट आजादी के बाद हमारा देश अग्रसर हो रहा है लोकतंत्र के रास्ते पर उसको निर्माण करने में बाबा साहथ की बहुत बड़ी भूमी का रही है हम सभी ये जानते हैं कि केवल या एक भ्रम भी है कि केवल दलित मुक्ति से संबंधित है बाबा साहब लेकिन बाबा साहब ने महिलाओं के उत्थान के लिए बड़ा काम किया है मैं हमारे बीच में प्रोफसर महेश प्रसाद अहिरवार जी जो जाने माने चिंतक हैं और आपने बाबा साहब के कृतित्त पर बड़ा काम किया है मैं प्रोफसर अहिरवार साहब से जानना चाहता हूं कि महिलाओं के उत्थान के लिए और उनके ससक्ति करण के लिए बाबा साहब का क्या योगदान रहा है तैंक यू सार जैसा कि आपने कहा कि बहुत कम लोगों को पता है कि वो बाबा साहब का व्यक्तित्त है वो बहु आयामी व्यक्तित्त है और उन्होंने समाज के बहु संख्यक तबके के लिए जिसमें महिलाएं जो इस देश की आबादी का आधा हिस्सा हैं तता मजदूर जो बहुत बड़ी संख्या है उनकी देश में उनके लिए उनके लिए उन्होंने बहुत बड़े काम किये उदाहन के तोर पर हम लोग देखें कि जो महिलाएं से संबन्दित उनका काम है उसमें सबसे बड़ा जो नाम आता हिंदू कोड़ बिल का और हम दर्सकों को अपने सभी देशवासियों को बताना चाहते हैं कि बबाबा साब ने महिलाओं के समगर उत्थान के लिए जो खाका तयार किया था उसका नाम था हिंदू कोड़ बिल और ये हिंदू कोड़ बिल उस समय रखा गया बबाबा साब के दोरा जब समिधान सभा का गठन हो चुका था तो सबसे पहले समिधान सभा के सामने ये एक विधैक के रूप में उन्होंने ये हिंदू कोड़ बिल प्रस्तुत किया और इसमें वो सबी प्रावधान थे जिससे हिंदू नारी का संपूर भारत की नारी समाज का उत्थान नहीं था जिसमें उनको संपत्ती में अधिकार की बात कही गई थी उनको तलाग का भी अधिकार था और उनको अपने भाईयों की तरह पिता की संपत्ती में आदा हिस्सा था और ऐसे तमाम ऐसे प्रावधान थे जिसमें तलाग देने का अधिकार प्राप्त था तो ये सबी अधिये पूरी तरह से हिंदू कोड बिल पास कर दिया गया होता तो हमें आज जो भारत की नारी अपने ससक्ती करण के लिए अपने अधिकारों के लिए जो संगर्स रद दिखाई देती है वो शायद उस समय उसका निदान हो जाता दुर्भाग पूर्ण डंक से हम कह सकते हैं कि उस समय बाबा साम ने 1947 में सम्विधान के सबा के सामने ये बिल पेस किया था अप्रेल माहे में और 1951 तक उस पे कोई चर्चा नहीं हुई पहली बार 1951 में वो बिल रखा गया था परल्यामेंट के सामने लेकिन उसका पुर्जो विरोध हुआ उसे बहुत तरह के भ्रहम पैदा किये गए और संसत के भीतर और भार भी इस तरह का दुस्परचार किया गया कि ये हिंदू महिलाओं को जो संपत्ती और तलाग जैसे अधिकार बाबा साब दे रहे हैं वो हमारे सास्त्रों के खिलाब है तो बबस साहम ने कहा कि ये सास्त्रों के खिलाब नहीं है सनातन धर्म परंपरा में भी अनेक ऐसे सास्त्रकार हैं जिन्हों ने अपने ग्रंथों में हमारी नारियों को हमारी माताओं बेहनों को संपत्ती में अधिकार दिया है तो उस तरह से तर्कफून और तर्टफून डंग से उन्होंने संसत के भीतर और बाहर भी बहस की और लोगों को बताया कि हम जो भी करने जा रहे हमारी माताओं बेहनों और नारी समाच के उत्थान के लिए हैं ये किसी धर्म और उसके खिलाप नहीं है इस समय हिंदू पास नहीं हो सका यद्ड़ भी जो बावा साब ने जो पूरा खाका तयार किया था बाद की सरकारों ने समय समय पर अनेग बिल पास कि जो महिलाओं के उत्थान के दिसा में मील का पत्थर साबित हुए सब के पीछे वही है हिंदू कोड़ बिल पास नहीं हुआ है तुकड़ों में उसके प्रावधान पास हुआ सर आपसे हम बाद करेंगे मजदोरों और किसानों का लेकिन इसी बीच में थोड़ा सा आपसे रुकाउट के लिए छमा चाहते हैं कि मैं आरके प्रसाद जी से जानना चाहता हूँ कि संबिधान निर्माता के रूप में उनक धन्यवाद सिंग साब डाक साब देखें हमारे देश में बाबा साब को मातर एक दलित अधारक और समिधान इर्माता की रूप में देखा गया है आम लोग जो है कि बाबा साब को किवल यही इसी नाम से जानते हैं जैसा कि डाक साब ने कहा भी कि बाबा साब नारी उत्थान के लिए कितना काम किया देश के खंड़ता एक खंड़ता को के लिए कितना काम किया और चितर में बाबा साब का बहुत भी कास है आपको पता होना चाहिए कि बाबा साहब लोग काते हैं कि बाबा साहब ने किबल सम्विधान निर्माता में बहुत अलोग थे बाबा साहब उनके साथ कई में मरते हैं आपको बताते हैं कि सम्विधान प्रारूप समीती के साथ सदर से थे रहे, साथ सदरसे थे निउक्तुवे बाबासाब अध्यक्ष थे लोग बाद और उसमें हुआ कि सारा संव्विधान बनाने की पूरी जिम्मेदारी बाबासाब पाएगी? बाबा साहब के साथ काम किया है, बियन राव साहब का बहुत बड़ा आर्टिकेल्स, देश विदेश, सारी चीजें का काम उन्हों ने किया है। सर भारत देश उस समय टुकड़ों टुकड़ों में था, संपूर्ण अकंड भारत हमारे सामने नहीं था, और संबिधान को बनाते समय उसके निर्मान करते समय यह द्रिष्टी जरूर रही होगी। तो उस अकंड़ता को लेकर के बाबा साहब का क्या सोगी। बाबा साहब ने हमारा देश बेसमताओं करते से, जैसे आप देखते हैं कि छेत्र, भासा, आज संस्कृती, तमाम चीजों से हमारा देश बहुत ही अलग है। कभी आप साउथ को देखिए तो उसका कल्चर का है, लोग काते हैं, रामचेश सुकले ने कविताब कहा था कि कोस कोस पर बदले, पानी चार कोस पर बानी, हमारे देश में परिलच्छित होता है। और बाबा साब ने देश के खंड़ता के लिए उतना काम किया, आज सम्मिधान नहीं होता, तो हमारा देश सहथ खंडित हो गया होता। और इसमें हम सब लोगों को उनके उस सोच को उनके विजन का सम्मान करते हुए कमसकम ये जो असमानता देश में है इसको जरूर दूर करना चाहिए सर बावा साहब के विचारों का अनपालन करने के लिए सम्मिदान के रूप काम करने के लिए हमारी जो सरकारे चूनी गई सुरू से लेके आज तक उनकी इच्छा सकती नहीं रही आज हमारे देश में अगर ये सबसे बड़ा काम सरकार का है कि देश में समानता एकता अखंड़ता को बनाए रखने के लिए हर मनुश्य को समान रूप से सिच्छा स्वास पर विचार करया जाए और आप जैसा देखते हैं कि हर नागरी को पढ़ने लिखने का अधिकार है देश में कहीं भी समिदान के अनुसार स्वतनत रहा है बाचीत बोल चाल रहने बसने सबका सिच्छा के संबन में भी हमें बाबा साहब के विचारों का सम्मान करते हुए जैसी उनकी सूझती उसके आगे हमें सिच्छा पर भी बच्चों के सिच्छा पर भी काम करना चाहिए सर ये सिच्छा देखिए सिच्छा तो हमारे देश की मूलभूत इस समय सर एक बड़ा सवाल वाइसर में जोड़ना चाहूंगा कि ये जो अभी हाल के वर्सों में जो सरकार ने किया है प्रात्मिक सिक्षा को अनिवार कर दिया ये बाबा साथ ने समिधान निर्मार के समय ही इसको जोड़ दिया था कि सभी 14 वर्स तक के बच्चों को प्रात्मिक और अनिवार सिक्षा होनी चाहिए बिल्कुल ये बाबा साथ बिल्कुल बहुत बड़ी बात है दा बाबा साथ भीमराव अंबेडकर का भासा को ले करके विशेश करके हिंदी भासा को ले करके उनकी सोच क्या थी चूँकि उस समय प्रदेश के आधार पर भासा के आधार पर प्रदेशों का भी भाजन होगा जिसका खाम्याजा हम आज भुकतर रहे हैं तो हम प्रुफसर महेश पुसाद जी से जानना चाहेंगे कि भासा के संबंध में भीमराव अमेटकर जी की क्या सोच थी क्या चिंतन था इस विसे में आप थोड़ा सा बिस्तार से बात करें हम लोगों से सर ये हमारे देशवासियों को बहुत कम इस बात की जानकारी है कि बाबसाब हिंदी भासा के बहुत बड़े पैरोकार थे और वो छेतरी भासाओं के समर्थक तो थे लेकिन रास्ट की एकता और अखंडता के लिए एक भासा के बहुत बड़े पैरोकार थे और इस पर काफी लंबी बहस भी की और आपके समिधान सबा में भी बहुत लंबी बहस चली जिसमें बाबा साब ने इस बात की वकालत की कि हिंदी हमारी रास्टी भासा होनी चाहिए मैं आपको बता देना चाहूँगा मैं बलकि बाबा साब का जो विचार था उसको पढ़के ही आपको हम ताकि दर्सक भी उनके भासा के संबन में जो विचार हैं उसको जान सकते हैं कि एक तो वो इस बात के समर्थक्य की थे कि जो अंग्रेजी हमारी भासा है जो चली आ रही थी उस समय वो सिर्फ आगे के पंदा वर्सों तक ही रहे और इसके बाद उसको पूरी तरह खत्म कर देना चाहिए हमें खुद अपनी जो मातर भासा है वो मातर भासा के रूप में हमारी राज भासा के रूप में हिंदी को इस्थान मिलना चाहिए और क्यों मिलना चाहिए इस पर भी उन्होंने जो कहा है वो बहुत काविले तारीफ है बाबा साब का कहना था कि जिस एक्ता और रास्टी एक्ता के लिए एक भासा होनी चाहिए वह हंदी ही हो सकती है कितनी बड़ी बात है बड़ी बात है आगे वो कहते हैं कि वह भारती नहीं है वह आदमी भारती नहीं है जो हिंदी का विरोधी है वो भारती नहीं यह बावस आप कहते हैं इसके बाद कितना विरूध हुआ हिंदी को लेकर कितना हुआ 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 बाबा साब इसलिए हिंदी के पेरोकार थे और आपको बता दें हम दर्सकों को बताना चाहते हैं कि उस समय पूरा महौल हिंदी के विरोध में था लेकिन जब बाबा साब ने यह तमाम तर्क रखे तो उन तर्कों के सामने सब लोग कन्वीन्स हुए और हिंदी पर जो मत करके हुआ मैं दो कोटेशन बाबा साब के और पढ़ देना चाहूंगा एक तो यह है कि उनका कहना था कि हर राज की सरकारी भासा वही हो जो कैंद्र की हो है ना हिंदी राज्यों की सरकारी भासा होगी यदि भारती इस व्यास्था को सुईकार नहीं करेंगे तो भासा भा लेकर के हम विवादों को जानते हैं तो यदि हम हर राज की अपनी भासा होगी तो स्वभाविक तोर पर राज्टीता की भावना कम जोर होगी इसलिए कि एक जो बाज्यों की सरकारी भासा के संबंद में जो भीमराव अम्बेडकर जी का विचार था उसको बहुत संखेप हम सब के सामने प्रigent कर रहे थे और यह कहा जा सकता है कि अगर हिंदी इस राष्ट की राजवासा आज है तो उसमें बाबा साहब का यख़दान बहुत अधिक है नहीं तो नहीं होगा होता हिए और देश के विकास के लिए, राष्ट के समनत विकास के लिए एक भासा होनी ज जिस पूरजोर धंग से बावा साहब इसकी वकालत करते हैं, इसी यह उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। बावा साहब एकनॉमिक्स में, मन अर्थ सास्तर में एक बड़ी डिग्री प्राप्त करके आये हुए थे। तो आर्थिक रूप से भारत को आगे बढ़ाने के लिए प्रसाद जी से हम जानना चाहेंगे कि क्या उनकी सोच थी सत्थ। अनरुक की गई है। दूसरी चीज एक है कि बावा साहब की ये सोच थी, भाखणा नंगल बाथ, ये नदियों पर बाथ बाथ करके कि क्रिसी छितरों में पानी का पहुचाना, और बाड़ को रोकना, और बाड़ की पानीयों को रोक करके उसका उप्योक करना, बावा में उनके दोरा वो सुकृति किया गया था और बाबा साहब सबसे बड़े काम ये करना चाहते थे कि वो क्रिशी को राश्टिक कृत करना चाहते थे अच्छा ये राश्टिक करना चाहते थे जिससे हमारे क्रिशी की उत्पादन उत्पादन में गुडवत्ता साथ साथ रोजगार भी और यहां पर सभी को एक बराबर करें अगर क्रिशी का राश्टी करण होता तो आज आपके पास ज्यादा हमारे पास कम इनके पास ज्यादा यह प्रस नहीं खतम होता जैसे यह तो अनुवरत यात्रा है और यह बात जरूर है कि देश के स्वतंत्र होने के समय जिन महापुरुसों ने भारत के भविश्य का सपना देखा था एक ऐसे भारत का सपना जो ससक्त हो जो संप्रभू हो जो जहां कोई और समानता नहों सभी बराबर हो ऐसे सपना जिन म पुरूसों ने देखा था उसमें बाबा साब डाटर भीम राव अमभेड कर का एक प्रमुक स्थाम्द है तो हमें बाबा साब के विचारों का उनकी शोच का उनके विजन को मानते हुए सिख्चा के च्छत्र में, आर्थिक च्छत्र में, कृषी के च्छत्र में, भासा के सवाल पर आपने इतना महत्तफूर्ण बात हमें बताई है, हमें बाबा साहब के विचारों को अपनाना होगा और यही उनके प्रती सची स्रधानजली होगी. एक बात और राट साहब से जानना चाहूँगा प्रॉपसर महिज पुसाद जी से कि बाबा साहब को हम सब लोग एक बड़े सीमित दाइरे में रख लेते हैं कि वो दलित के नेता हैं जबकि उन्होंने किसानों और मजदूरों के लिए बड़ा संगर्स किया है थोड़ा सा सं संग्षेप में क्योंकि हमारे पास एक समय है थोड़ा सा हम आपसे निवेदन करेंगे कि कुछ बातें बंबई में मजदूरों के साथ उन्होंने आंदोलन किया था वो बनारस भी आये थे उसी संदर्व में जहां तक मुझे थोड़ी बहुत जानकारी है तो आप थोड़ा 38 से लेकर के 45 तक वो जो मजदूरों के हित में जो बाबस सामने काम किये उनकी कुछ बिंदूओं को मैं आपके सामने रखना चाहूंगा हम बताना चाहते हैं कि आज जो हमें एक सेवा के बदले जो आठ घंटे का जो काम है उस समय 16 घंटे काम लिया जाता था मजदूरों स तो उनको एक मौका मिल गया तो ये मजदूरों के हित में काम करने के लिए मजदूर मंत्री बनाए गये थे तो उन्होंने जो काम के 16 घंटे थे उसको 12 घंटे किया और वो बाद में जाकर के 8 घंटे में बदल गया जो हम सब करते हैं और इसके अलावा स्रमिकों से काट लेते थे तो उन्होंने सवेतन और चुटी में दी जाता है मजदूर तो उस दिन का वेतन नहीं कटे गया इसका प्रावधान किया रात की पाली में महिलाओं और बच्चों को भी क्योंकि बाल सम्भी बहुत जो जो होता था तो रात की पाली में बच्चे और जो महिल समीति हैं उस प्रबंदन समीती में मजबूरों का भी प्रتمिदी हो इसका प्राउधान अबसाब ने कर वे रॉग साथigner है एक और बड़ा काम था जो सेवा योग customize कार्याल है अज भी चल रहें इस देश में यह बाबसाप की दैर्ण सेवा योजन कार्यालों की इस्थापना बाबा साहब ने उसी समय ब्रिटिस सर्थकार के समय ही करवा दिया था। और इसके अलाव जैसे जो महिला स्रमिक हैं उन स्रमिकों को जो प्रेसो के पूर और बाज के आखास मैटर्निटी लीप का जो प्रविजन है बाबा साहब ने उनीस सो ब्यालिस में करवा लिया था अप अंदाजा लगाई है और यद्दा पी वो पहले चार सब्ताय का था उसके कार इस्थल में क्रेच की वैस था ये बाबा साहब ने किया अगर उसका बच्चा है वहाँ जा रहा है तो उसके लेक्रेच की वैस था कार खानों के मालिक करेंगे तो ये बहुत बड़े का बाबा साम ने स्रमिकों के लिए किये और उचाह महिला स्रमिक हों या पुर उनका जो व्यक्तित्व है बहुँ आयामी है इन जो बहुत सारे अंचुए पहलू है उन अंचुए पहलूँ पर भी प्रकास डालने की जुरूरत है वो केवल एक सीमित वर्ग विसे स्याजाती विसे से उच्छी बात सरा आपने बहुत महत्वपूर बाते बताई है और बावा साब का बहुत बड़ा योगदान रहा है और मैं तो यह समझता हूं कि उनके प्रती उनके अस्मरन करने उनको और उनके प्रती सच्छी स्रद्धांजली यही होगी कि हम कम सकम जात के मकड़ जाल को जोड़ तोड़ें बाराण सी दूरदर्शन की ओर से आप सब के प्रती आभार व्यक्त करना चाहते हैं बड़ा व्यक्तित्त है बाबा साब भीमराव अंबेडकर का जिनके व्यक्तित्त के बैविंध्य पुर्ण पहलू है नागारजुन जी की एक कविता है अंत में उससे मैं समापन करना चाहूंगा यह लाल सुर्य जो चमक रहा है मेरी की भी आभा है इसमें यह जो भारत आज संप्रभुता के साथ चमक रहा है इसमें बाबा साब भीमराव अंबेडकर की भी आभा है उस आभा को हम नमन करते हैं प्रणाम करते हैं और उनके प्रतिस्ता धांजी लिए अर्कित करते हैं बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद चौरुग जा फूहाएं कि ऐस रीचिट घॉट तो फिर Cut घूँक हम रहें अपना है कि बैल दूए पורה